तो चलिए अब बात करते हैं एक्जाम्पल नमबर 45 की सेम काम है डिफरेंसियेशन करना है तीन पार्च हमें गिवन है इनमें आगें इंवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन हैं इंवर्स इंवर्स और इसमें भी इंवर्स अब चाप्टर 2 पे जाना पड़ेगा चाप्टर किसलिता हैं साथ कोट्यों होच सारे बहुत सारी चेटेज़ करते हैं साइन पयात होको कि कॉछे inवर्स बहुंक्र करते हैं पिर यदि गए बिल्कुल ऑप सही ए अंदर है उसका differentiation कर सकते हैं गलत तो नहीं है उससे answer क्या रहा और इससे answer क्या रहा रहा same पड़ेगा बात लेकिन steps किसमें जादा लग रहे है वो तुम देखो तुम्हें कौन सा comfortable लग रहा है वो तुम देखो वह वाला तो आपको पता ही है इसमें हम क्या करनें देखेंगे let y equal to cos inverse sin x ठीक है तो y dash क्या आगया cos inverse का differentiation minus 1 upon under root में 1 minus जो अंदर है उसका square और 7 में differentiation होगा इसका sin x का differentiation क्या होता है cos x इवालिक तूँ ? cos x लेहां से y dash क्या आया minus का cos x upon में 1 minus sin square x क्या होता है cos square होता है और under root cos square क्या होता है cos x होता है तो y dash क्या है minus 1 आगया सही है उससे में answer minus 1 आजाएगा उसमें क्या करेंगे sin x को मम लिखेंगे πy2 minus cos x ठीक है और फिर क्या करेंगे cos cos हट जाएंगे πy2 minus x बचेगा πy2 का differentiation 0 minus x का minus 1 ये लगाना है वो लगाना है तुम्हार बढ़ दिये इसमें भी सेम प्राव है टैनल परस का differentiation आपको पदे कितना होता है वो आप लगा सकते हो वर्णा चाहो तो आप क्या कर सकते हो इसको simplify करके कुछ ऐसा बना सकते हो कि tan बन जाए और tan inverse से tan cancel हो जाए और फिर आप उसको simplify करके differentiation लगा सकते हो ठीक है और इस question में भी sin inverse का differentiation क्या होता है 1 upon under root 1 minus x square जहांपे कि x square यह हो जाएगा यह x है इसका square कर देंगे और साथ में into में इसका differentiation ठीक है कर सकते हैं you upon me वाला founder लगा के चाहो तो वैसे करो चाहो तो दूसरे तरीके से करो दूसरा तरीका मतलब यह कि अंतर वाला simplify करो इसका थोड़ा सा मैं हिंट के देती हो यह वाला तो फुट्राइ करोगे दोरो तरीके से ट्लाइ करोगे यह नहीं कि एक तरीके से एक जो book में given है इसको simplify करके एक जो आपको लगते है कि tan inverse का differentiation हो में पते है उसे साबसे भी आप कर सकते हो chain rule लगा को इसका मैं इन देगी क्या देखो sin inverse और अंदर 2 की power x है 2 की power x को कुछ t ले लो तो हम ऐसा क्यों कर रहे है अभी बता देदें यह क्या मन रहे है 4 की power x और 4 तीया 2 गा स्क्वेर चीक है तो इसको आप क्या लिख सकते हो 2 की power 2x लिख सकते हो सहीं लिख सकते है और 2 की power x के 2 की power x है t अगर 2 की power x t है तो 2 की power 2x t square हो जाएगा तो यह बढ़ी है नीचे t square अब पता चल रहा है कुछ t upon 1 plus t square यहां पर मैं को रप्ता है plus 1 आना चाहिए question में I think mistake मैंने copy करने में mistake रही 2 की power x plus 1 अब जहां तक वो formula कह रहा है क्योंकि formula होदा है 2t upon 1 plus t square थाना t upon 1 plus t square यह होदा 2t upon 1 plus t square होदा किसका formula होदा है यह आप कुछ होच यह मैं नहीं बताऊंगे तो यह बनेगा 2t क्योंकि 2 की power x इंटू 2 लिख सकतने है इसको और यह बनेगा t square अब यह बनेगे हमारा formula किस चीज का formula अब मैं नहीं बताऊंगे आप बताएंगे इंवर्स इंवर्स इंवर्मेंटरी पड़ी है तो बहुत अची बात है नहीं पड़ी है तो फिर यह मत करो अपने यह साब से साइन इंवर्स का differentiation लगाओ so I think I am leaving this question partially for you you will do this and I am sure कर लोगे next example की तरफ चल लें ठीक है